आज मैं आपके लिए कोई DIY नहीं लेकी आई हूँ कोई व्यूटी टिप नहीं लेकी आई हूँ आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ एक डे क्रीम की एक ऐसी क्रीम की जो की आज हर किसी को जरूरत है आफ्टर 25 इयर्स हर कोई इसे यूज कर सकता है तो आज हम बात करने वाले हैं पॉंट्स एज मिलकल डे क्रीम की फ्रेंट्स चलिए मैं आपको पहले दिखा देती हूँ इसकी पैकेजिंग कैसी है और ये क्रीम किस कलर की है या कितने पैकेजिंग में यह आती है तो चलिए द दिखा देती हूँ ये क्रीम कैसी दिखती है ये देखिए ये हमारी क्रीम ये है इसकी पैकेजिंग ये 10 ग्राम की पैकेजिंग में है आप चाहे तो इससे बड़ी वाली भी ले सकते हैं तो फ्रेंट्स ये है हमारी क्रीम ये देखिए छोटू सी क्यूट सी डिबी है है हमारी क्रीम यह अपनी पैकेजिंग की तरह क्यूट है इसका कलर काफी प्यारा है यह एक दम लाइट पिंग कलर की है आपको दिखाई दे रही होगी और फ्रेंड्स यह जो क्रीम है यह काफी अच्छी है हमारी स्किन के लिए आप इसे ट्राइ कर सकते हैं फ्रेंट्स नॉर्मली मैं ये वाली पैकेजिंग लेती हूँ ये 35 ग्राम में आती है ये मैं इसलिए लेती हूँ क्योंकि अगर आप डेली यूज़ करते हैं तो ये थोड़े लंबे समय तक चल जाती है ये देखिए ये 35 ग्राम की है फ्रेंट्स आप ये क्रीम से अगर पर्चेज करना चाहेंगे चाहें वो 10 ग्राम की है 35 ग्राम की मैं इनके लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी ये क्रीम जो है 10 ग्राम वाली 115 की है लेकिन आप देख लिजिएगा बहुत बार पैकेजिंग पे ओफर भी आते हैं बीच में ये 99 में भी आ रहे थी पर इस बार तो मैंने इसे 115 में ही लिया है ये 10 ग्राम में है ये जो क्रीम है made in इंडिया है और ये HUL की है हिंदुस्तान यूनिलिवर लिमिटेड कंपनी की बनी हुई है तो friends आप कोई भी packaging ले सकते हैं तो friends ये है इसके ingredients आप चाहें इसे आराम से पढ़ लिजेए इसक्रीन सोट खीच लिजेए उसके बाद आप आराम से देख सकते हैं तो आप चैक कर लिजेए इसमें कोई ऐसी चीज दो नहीं है जो आपकी skin को सूट नहीं करती है तो चलिए फ्रेंट्स यह है वो क्रीम मैं इसे आपको अपलाई करके दिखा देती हूँ आज मैंने अपने स्कीन पे ओनली संस्क्रीम लोशन अपलाई किया था और कुछ भी अपलाई नहीं किया है ताकि मैं आपको डिफ्रेंस दिखा सकूँ आप देख सकते हैं थोड़ा सा अच्छे से अपने किंगर टिप से मसाज कर लीजिए तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं डिफ्रेंस आपको साफ नजर आएगा तो फ्रेंट्स अगर आप बहुत ज़्यादा मेकप फ्रेंडली नहीं है आपको मेकप करके रखना पसंद नहीं है तो आपके लिए पाफेक् लग जाता है या पूरी तरह से वो जाएंगे भी नहीं लेकिन अगर आप अर्ली एस से यूज़ करना सुरू करते हैं तो क्या होगा आपके रिंकल्स बहुत देर से आएंगे और धीरे धीरे करके आएंगे एकदम से आपकी एस आपके फेस पे नहीं दिखेगी तो फ्रें इससे वो ही लुक आता है और यह बहुत जादा चिप-चिपी भी नहीं है यह स्किन में दिरे-दिरे एब्सोर्ब हो जाती है और एक हलकी सी साइन आपके स्किन पे छोड़ती है और एक फेरनेस भी छोड़ती है साथ में इसमें SPF 18 PA++ है जो आपको UV rays से भी प्रोटेक्शन देता है और आपकी aging को slow करता है और friends इसमें retinol C है जो आपके wrinkles correction में आपकी help करता है तो इसलिए यह wrinkle crackter cream है और अगर आप इसको use करते हैं तो आपको wrinkles बहुत जल्दी आते ही नहीं है और daily अगर हम कोई भी cream use करते है तो यह हमारी skin पे एक अलग सा glow आता है और उसका eye pack जर cream चल जाती है और बार बार लाने की जरुत नहीं पड़ती है यह 35 gram की है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि इसमें बहुत कम है इसमें भी 10 gram cream आपको मिलती है और यह लगभग आपके एक महिने के लिए enough है और इस packaging की main बात यह है कि यह बहुत ही छोट इसी cute से डिबी है जो कि मैं इसे सालों से यूज कर रही हूँ बट then also कोई भी चीज नहीं अगर आप यूज करते हैं तो उसका patch test जरूर ले लीजिए उसके बाद ही आप यूज कीजिए और जब first time यूज करते हैं तो आप ये छोटा वाला packing ही लेके आईए ताकि अगर आपको suit ना भी करें तो एजिंग का काम भी करेगी और आपका sun से protection भी करेगी तो I hope friends आपको ये मेरी जानकारी पसंद आई हो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो please like, share and subscribe करना ना भूले मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में till then बाई बाई